नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे JKBOPEE Jammu Kashmir board of professional entrance examination nursing के रिगार्डिंग आपकी बीएससी नर्सिंग, बीएससी पैरामेडिकल और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्स के लिए लेटेस्ट अपडेट जारी की गई है। आपके एडमिट कार्ड है उसके रिगार्डिंग तो क्या लेटेस्ट अपडेट जारी की गई है, आपकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों सबसे पहले आपको JKBOPEE की ऑफिशियल वेबसाइट पे आना। JKBOPEE की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है J K B O P dot G O V dot in. तो ये आपको यू आर एल बार में फिल करना। जैसे ही यू आर एल बार में फिल करेंगे इस तरीके से होम पेज ओपन होकर आएगा। होम पेज के नीचे आपको जस्ट स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पे जैसे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में आपको यहाँ पे एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपके एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग जारी किया गया है, जो आपकी बीएससी नर्सिंग, पैरामेडिकल और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज के लिए है। तो ये जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फ़ाइल ओपन होकर आएगी, उस फाइल में आप चेक कर सकते हैं। तो आप जैसे ही लिंक पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने एक पीडीएफ डाउनलोड होकर आ जाएगी। इस पीडीएफ में आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, download of admit card instruction for candidate of BSc nursing, BSc paramedical and BSc technology courses के लिए। तो इसमें आपका जो एडमिट कार्ड है उसके रिगार्डिंग जो इंस्ट्रक्शन है, इंपॉर्टेंट रूल्स हैं, वो आपके लिए जारी किए गए हैं। सबसे पहले तो इसमें अगर यहाँ पे बात करें कि ऑल द एलिजिबल कैंडिडेट और BSc nursing, BSc paramedical, BSc technology courses 2021 are hereby inform that the online admit card will be available for download from 13 of September 2021। तो आपके 13 सितंबर 2021 से 2 बजे से आपके जो एडमिट कार्ड हैं वो आपके जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर अवेलेबल हो जाएंगे। तो 13 सितंबर को आपको इसमें टाइम भी दिया गया 2 पीएम से, तो वहाँ उस 2 बजे से आप अपने एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। आपका जो एग्ज़ाम है आपका 19 सितंबर 2021 को है, संडे के दिन है। टाइमिंग भी आपकी यहाँ पे दे दी गई है 10 से आपकी 1 बजे के बीच में। आपको इसमें क्या-क्या इंस्ट्रक्शन में दिया गया है, अपना जो फ़ोटो आईडी प्रूफ है वो आपको साथ में लेके जाना है। उनमें क्या-क्या हो सकता है आपका, जैसे आपका इलेक्शन आईडी कार्ड है, आधार कार्ड है, PAN card, driving licence, photo ID issued by concern college या पासपोर्ट। तो अगर कोई भी आपके पास में इनमें से आईडी है तो वो आपको साथ में लेके जानी है, ओरिजिनल आपको साथ में लेके जानी है। यहाँ पे आपको टाइम शेड्यूल भी दिया गया है कि 8:45 पर आपको रिपोर्टिंग करनी है एग्जामिनेशन सेंटर पे, 9:25 पे आपको जो रिपोर्टिंग है एग्जामिनेशन हॉल में करनी है और 9:30 पे आपका जो इन्विजिलेटर है तो वो आपकी सारी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट करेगा। 9:45 पे आपको ओएमआर सीट दे दी जाएगी और 9:55 पे आपको जो क्वेश्चन बुकलेट है वो आपको यहाँ पे ओएमआर सीट है वो ओपन करने के लिए बोल दी जाएगी और 10 बजे से आप अपनी जो सील है उसको ओपन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप 10 से 1 बजे के बीच में आपकी यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट गाइडलाइन गाइडलाइंस भी दी गई है जो आप इस पीडीएफ फाइल में अच्छे से रीड कर सकते हैं। अगर कोई भी इशू, कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये आपके एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो जारी की गई JKBOPEE के द्वारा। अब लास्ट टाइम में आप किस तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं दोस्तों, तो उसके रिगार्डिंग मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ई बुक का लिंक दे रखा है, तो आप उस ई बुक को अगर अच्छे से फॉलो कर लेते हैं तो दोस्तों मैं आपको श्योरिटी के साथ कहता हूँ कि उससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपका नहीं जाने वाला है। तो दोस्तों जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया उस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने ई बुक ओपन होकर आ जाएगी। इसमें आपके JKBOPEE Bsc Nursing के लिए, बीएससी पैरामेडिकल और बीएससी टेक्नोलॉजी तीनों के लिए ये एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए ये बुक है आपके लिए एनफ है। इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। इसमें आपके तीनों सब्जेक्ट कवर किए गए हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी है। अगर आप इसको अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं दोस्तों तो श्योरिटी मानिए कि आपका एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा और आपका बेस्ट बेस्ट कॉलेज में जिसमें भी आप एडमिशन लेना चाह रहे हो तो उसमें आप अपना एडमिशन वो सुनिश्चित कर सकते हैं। दोस्तों इसकी जो कॉस्ट है वो टू डबल नाइन है। ये फोर्टी टू एम बी की एक पूरी पूरी ई बुक है, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। टू डबल नाइन में आपको कंप्लीट आपके एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए स्टडी मटेरियल है वो आप आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। अगर आप इसको अच्छे से फॉलो कर लेते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट मान के चलिए आप अच्छा स्कोर आप कर लेंगे। आपको बाय now पे सिंपली क्लिक करना है। जैसे बाय now पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इस इंटरफेस में अपना नाम फिल करना है, अपनी एक्टिव ईमेल आईडी, अपना फ़ोन नंबर, ये डिटेल फिल करने के बाद में नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पे करेंगे आपको पेमेंट के लिए पूछा जाएगा। आप फ़ोन पे, Paytm, debit card, credit card किसी भी मोड से पेमेंट कर सकते हैं। जैसे पेमेंट कंफर्म होगा आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से डाउनलोड नहीं करते हैं तो आपने जो ईमेल आईडी यहाँ पे फिल की है, यहाँ पे एक मेल भी जाएगा, वहाँ से भी आप अपना जो पीडीएफ को है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस ई बुक को अभी लास्ट टाइम में भी अगर आप फॉलो करते हैं, जो आपके पास में बहुत ही कम समय बचा है, तो भी आप अपना सिलेक्शन वो सुनिश्चित कर सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है इलेवंथ और ट्वेल्थ एनसीईआरटी बेस्ड जो सिलेबस है काफ़ी वो बड़ा है और उस सिलेबस को कवर कर पाना बहुत ही मुश्किल होता है। एनसीईआरटी को अगर आप फॉलो करते हैं पर्टिकुलर, क्योंकि छः बुक्स हो जाती है, छः बुक्स को आप अच्छे से फॉलो नहीं कर पाते हो, तो इसमें आपको हर एक चैप्टर का कंसेप्ट क्लियर किया गया, उसके बाद में आपको एमसीक्यू दिए गए हैं और उन एमसीक्यू के बेसिस पे आप अपना सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछें, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।